नमस्कार शिक्षार्थियों, शोध पद्धतियाँ और सांख्यिकी की व्याख्यान श्रृंखला में आपका स्वागत है। शोध समस्या के चयन भाग दो के बारे में हम बात करेंगे, जिसमें आज हम परिकल्पना के निर्माण यानी हाइपोथेसिस फॉर्मुलेशन के बारे में बात करेंगे। परिकल्पना या हाइपोथेसिस किसी भी शोध प्रक्रिया का दूसरा महत्वपूर्ण स्तंभ है। पहले हमने चर्चा की शोध समस्या के चयन के बारे में। किसी समस्या के विश्लेषण और परिभाषीकरण के पश्चात परिकल्पना का निर्माण किया जाता है, जिसका शाब्दिक अर्थ है पूर्व चिंतन। समस्या या शोध विषय का चयन कर लेने और उससे संबंधित साहित्य के अध्ययन कर लेने के बाद शोधकर्ता के मन में आने वाली आ, कई विचार और कल्पनाएँ जो उस शोध विषय से संबंधित होती हैं वह शोध परिकल्पना कहलाती है और यह एक तरह से उस शोध समस्या का प्रस्तावित उत्तर होता है। यह एक ऐसा पूर्व विचार, पूर्वानुमान या कल्पनात्मक विचार होता है जो शोधकर्ता समस्या के बारे में शोध से पूर्व बना लेता है। जैसे उदाहरण के लिए हम रेशे युक्त आहार का मधुमेह के ऊपर असर या उसका प्रभाव देखना चाहते हैं या फिर हम उसका ब्लड ग्लूकोज के ऊपर प्रभाव देखना चाहते हैं तो हम पहले ही उसके बारे में एक अपने मन में एक कल्पना या विचार बना लेंगे कि इससे उसका क्या प्रभाव होगा। तो उसके लिए हमें जो यह विचार या चिंतन हम कर लेते हैं, जो हम एक कथन बना लेते हैं, इसको हम हाइपोथेसिस कहते हैं और इसी के बेसिस पे हमारे रिसर्च को डायरेक्शन मिलता है। और शोध के दौरान उसकी सार्थकता की जांच करने हेतु आवश्यक तथ्यों को एकत्र करना होता है और शोधकर्ता का यही पूर्व विचार उसका ध्यान निश्चित और आवश्यक तथ्यों पर केंद्रित करके शोध की दिशा को निर्धारित करता है, जैसे हमने बताया था। और परिकल्पना का निर्माण शोधकर्ता को अपने अध्ययन विषय से भटकने से रोकता है और उसको एक निश्चितता प्रदान करता है। इसके कार्य और महत्व के बारे में बात करें तो यह शोध प्रक्रिया में विश्वसनीय ज्ञान प्राप्त करने का एक शक्तिशाली माध्यम है और इसके द्वारा ही शोधकर्ता स्पष्ट और मान्य निष्कर्षों तक पहुँचता है। शोध समस्या के स्पष्ट रूप से निरूपण के उपरांत परिकल्पना का निर्माण किया जाता है। यह यथार्थ न होकर, पूर्ण यथार्थ न होकर अनुमान मात्र ही होती हैं, परंतु यह अनुमान भी तर्क, तथ्यों और साक्ष्यों पर साक्ष्यों पर आधारित होता है, इसलिए इसको बौद्धिक अनुमान या तार्किक अनुमान भी कहा जा सकता है। <clears throat> परिकल्पना नवीन ज्ञान की प्राप्ति की प्रेरणा देती है और आरंभ में ही अध्ययन के उद्देश्य तथा उसकी प्रकृति को निर्धारित कर देती है। यह शोध कार्य को एक निश्चित दिशा प्रदान करती है और एक मार्गदर्शक का कार्य करती है। शोध समस्या को एक निश्चितता प्रदान करती है।
प्रमुख तथ्यों के संकलन में सहायक होती है, व्याख्या के रूप में यह सहायक होती है और चरों के विशिष्ट संबंधों के ज्ञान में प्रकाश डालती है। एक निष्कर्ष ढूँढने में सहायक होती है किसी भी दशा में, सिद्धांत की रचना में सहायक होती है, शोध में के स्वरूप को स्पष्ट रूप मिल जाता है और इससे शोध के अध्ययन को उपयुक्त रूप से सीमित किया जा सकता है। इसका जो अर्थ हम जानेंगे इसमें कि परिकल्पना में प्रस्तावित समस्या समाधान होती है जिन्हें सामान्यीकरण या कथनों के रूप में व्यक्त किया जाता है और जिसकी सत्यता सिद्ध करने के लिए ही परीक्षण किए जाते हैं। यह एक ऐसा विचार होता है जो संभवतः बिना किसी विश्वास के मान लिया जाता है, परंतु जैसे हमने पहले बताया यह भी तर्क या साक्ष्यों पर ही आधारित होता है और इसकी सत्यता की जाँच की जाती है। यह दो या दो से अधिक चरों के अनुमान पर आधारित कल्पनात्मक, तर्कपूर्ण, प्रस्तावित या परीक्षण योग्य कथन होता है जो यह बताता है कि संभाव जो समस्या है हमारी शोध की, वह उसका संभावित हल क्या हो सकता है, कि शोध को आगे कैसे होना है, कैसे बढ़ाया जा सकता है। और यह कथन परीक्षण के पश्चात गलत भी सिद्ध हो सकता है और सत्य भी हो सकता है। और यह किसी भी शोध समस्या संबंधित एक सामान्य पूर्वानुमान या विचार है जिसके संदर्भ में ही संपूर्ण शोध कार्य किया जाता है। प्रारंभ में परिकल्पना शोधकार शोधार्थी का दिशा निर्देश करती है, उसको इधर उधर भटकने से रोकती है, जैसे हमने पहले बताया कि एक निश्चित दिशा प्रदान करती है और अंत में उपयोगी निष्कर्ष प्रस्तुत करने और उसका सत्यापन करने में भी सहायता करती है। अध्ययन के द्वारा संकलित तथ्यों के आधार पर यदि कोई परिकल्पना सत्य प्रमाणित होती है तो उसे सिद्धांत के रूप में स्वीकार कर लिया जाता है और अगर प्रमाणित नहीं होती तो इसे अस्वीकृत कर दिया जाता है। तो जो आमतौर पर हम परिकल्पना या हाइपोथेसिस को लेते हैं उसे हम कार्यकारी कल्पना यानी कि वर्किंग हाइपोथेसिस कहते हैं, जो हम उस ड्यूरेशन में मान के चलते हैं कि यह है और अंत में जब निष्कर्ष निकलता है तो वह हाइपोथेसिस या परिकल्पना सही भी हो सकती है और गलत भी हो सकती है। आ, कई विशेषताएँ हैं परिकल्पना की, जैसे यह परीक्षण के योग्य होनी चाहिए और इसमें दो या दो से अधिक चरों के मध्य संबंधों का अनुमान होना चाहिए, इससे स्पष्ट उत्तर मिलना चाहिए, वह गलत या सही जो भी हो पर स्पष्ट होना चाहिए, तर्कयुक्त होना चाहिए और इसका अधिक से अधिक सामान्यीकरण संभव होना चाहिए। परिकल्पना के कई प्रकार हैं, जैसे विशेषताओं के आधार पर इसके तीन प्रकार हैं, साधारण, जटिल और सांख्यिकी। साधारण परिकल्पना जिसमें सिर्फ दो वेरिएबल्स के बीच में हम संबंध का उल्लेख करते हैं या चरों के बीच में संबंधों का उल्लेख करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कुपोषण और किसी बीमारी के बीच में हम सकारात्मक संबंध देख रहे हैं तो यह एक साधारण परिकल्पना उसमें यूज़ की जाएगी। फिर है जटिल, जहाँ पे चरों की संख्या ज़्यादा होती है उनके बीच में हम संबंध देखते हैं। इसमें हम इस प्रकार की परिकल्पना में आश्रित और स्वतंत्र चर यानी कि डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स दो या दो से अधिक होते हैं, जैसे धूम्रपान पान और अन्य नशीली दवाओं का प्रयोग कैंसर, तनाव, छाती संक्रमण आदि का कारण बनती हैं। तो इसमें देखा आपने कि धूम्रपान और अन्य नशीली दवाओं दोनों के उपयोग को हम कई सारे चीज़ों पर हम इसका प्रभाव देख रहे हैं। तीसरा है सांख्यिकी परिकल्पना, जो एक सांख्यिकी एक अनुमानात्मक कथन है जो सांख्यिकी भाषा में होता है और उसके सांख्यिकी चरों के बीच में सांख्यिकी संबंध को इंगित करता है। उद्देश्यों के, शोध के उद्देश्यों के आधार पर भी जो हाइपोथेसिस होती है वो तीन तरह की हो सकती है। पहली है कार्यकारी कल्पना यानी वर्किंग हाइपोथेसिस, जो अस्थायी रूप से अपनाई जाती है, जैसे अभी हमने बताया था, और इसे शोध से संबंधित तथ्यों के बीच संबंधों को स्थापित करने के लिए बनाया जाता है। जैसे जैसे शोध की प्रक्रिया आगे बढ़ती है इसका परीक्षण किया जाता है और इसको पुष्टि की जाती है या फिर इसको अगर ये गलत होती है तो उसको त्याग दिया जाता है। जैसे उदाहरण के लिए हम उच्च रेशेयुक्त आहार का सेवन मधुमेह में देख रहे हैं तो हम मान के चल रहे हैं कि उच्च रेशेयुक्त आहार का सेवन मधुमेह से बचाव करता है। फिर है नल हाइपोथेसिस यानी शून्य परिकल्पना। यह कार्यकारी कल्पना के विपरीत होती है। जैसे हमने देखा उच्च रेशेयुक्त आहार का सेवन मधुमेह से बचाव करता है, तो नल हाइपोथेसिस होगी उच्च रेशेयुक्त आहार का सेवन और मधुमेह से के बीच में कोई संबंध, उसकी तीव्रता में कोई सार्थक अंतर नहीं है। तो इस दो जनों के बीच शून्य अंतर या शून्य संबंध या शून्य परिकल्पना कहा कही कहलाई जाती है। और इसे दो दशाओं में प्राप्त आंकड़ों से कोई अंतर नहीं होने की परिकल्पना भी कहा जाता है और इसकी रचना इसे निरस्त करने के उद्देश्य से ही की जाती है। यानी एंड में हम जब देखेंगे कि वर्किंग हाइपोथेसिस हमारी ट्रू है तो हम नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर देते हैं और इसे हम एच नॉट या इससे भी हम इसको चिन्हित करते हैं। उदाहरण के लिए जैसे ऊपर के उदाहरण को ही हम उल्टा कर रहे हैं इसमें कि उच्च रेशयुक्त आहार का सेवन करने वाले समूह में व उच्च रेशयुक्त आहार का सेवन न करने वाले समूह में मधुमेह रोग की तीव्रता में कोई सार्थक अंतर नहीं है, यानी कि उच्च रेशयुक्त आहार का सेवन करने से मधुमेह पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। फिर है वैकल्पिक परिकल्पना। जब शोधकर्ता पूरी तरह से शून्य परिकल्पना को अस्वीकार या निरस्त कर देता है तो एक वैकल्पिक परिकल्पना तैयार की जाती है और यह परिकल्पना शून्य परिकल्पना के बिल्कुल विपरीत होती है, या इसे प्रायोगिक परिकल्पना भी कहते हैं। इस परिकल्पना में दो समूह या दो चरों के मध्य में अंतर या संबंध का अनुमान लगाया जाता है। जैसे उच्च रेशयुक्त आहार का सेवन करने वाले समूह में और उच्च रेशयुक्त आहार का सेवन न करने वाले समूह में मधुमेह रोग की तीव्रता में सार्थक अंतर है और इसे हम एच वन से चिन्हित करते हैं। शोध कार्य का एक महत्वपूर्ण सोपान परिकल्पना का परीक्षण करना होता है। सामान्यतः शोध कार्य हेतु शून्य परिकल्पना निर्मित की जाती है और उसी का परीक्षण कर निष्कर्ष दिए जाते हैं। और शून्य परिकल्पना के परीक्षण के दौरान यदि तुलना किए जाने वाले समूहों के मध्य सार्थक अंतर होता है तो शून्य परिकल्पना को निरस्त कर, कर दिया जाता है और वैकल्पिक परिकल्पना को स्वीकार कर लिया जाता है। और इसके विपरीत यदि सार्थक अंतर नहीं होगा तो शून्य कल्पना को परिकल्पना को निरस्त नहीं किया जाता।
कई सारी मान्यताएँ या धारणाएँ हैं जिनके बारे में जो हम मान के चलते हैं, जो बिना किसी वैज्ञानिक रूप से परीक्षण के सत्य और व्यवहारिक मानी जाती हैं शोध कार्य को करने से पूर्व। जैसे शोध में प्रयुक्त सभी चर स्पष्ट रूप से परिभाषित हैं और मापनीय हैं, हम ये मान के चलते हैं शोध करने से पूर्व। उप, उपयोग किए जा रहे उपकरण उन चरों को मापने के लिए मान्य और विश्वसनीय हैं। शोध समस्या से उद्देश्यों की पूर्ति के लिए चयनित कार्यकाल प्रणाली उपयुक्त है। विश्लेषण करने से पहले शोधकर्ता यह मान के चलता है कि चयनित विश्लेषण प्रक्रिया और प्रतिदर्श का आकार शोध समस्या के उद्देश्यों की पूर्ति के लिए पर्याप्त है। यह माना जाता है कि प्रतिभागी आबादी का प्रतिनिधित्व करते हैं और अध्ययन में भाग लेने के लिए तैयार हैं और प्रतिभागी शोध से संबंधित सभी प्रश्नों के उत्तर ईमानदारी से बिना किसी बायस के, बिना किसी पूर्वाग्रह के देंगे। विश्लेषण पूरा होने के बाद यह माना जाता है कि शोध अध्ययन के परिणाम सामान्यीकृत किए जा सकते हैं और अंततः यह भी माना जाता है कि शोध अध्ययन के परिणाम हित धारकों के लिए प्रासंगिक और सार्थक होंगे। तो इसके बाद हम शोध समस्या की अंतर्निहित त्रुटियों के बारे में बात करते हैं। यह वह प्रभाव है जिन्हें शोधकर्ता द्वारा नियंत्रित नहीं किया जाता है और किसी भी अंतर्निहित त्रुटि का उल्लेख परिणाम को प्रभावित करता है और इसके बारे में इसका उल्लेख किया जाना चाहिए। अंतर्निहित त्रुटियाँ कार्यप्रणाली और निष्कर्षों का सीमांकन करती हैं। सीमांकन से मतलब है लिमिटेशन। यह होता है जैसे समस्या के भौगोलिक क्षेत्र का चयन, समस्या अध्ययन का समय, प्रतिदर्श का आकार व प्रकार, शोध अध्ययन पर व्यय को निश्चित करना, ये सब चीज़ें हम लिमिटेशन कर सकते हैं। जैसे अगर हम शोध कार्य करना चाहते हैं तो हम अपनी पहुँच की सुविधा के अनुसार किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र का चयन कर सकते हैं या कोई शहर, गाँव, स्कूल या महाविद्यालय के में हमारा अध्ययन हो तो हम उसका चयन कर सकते हैं जो हमारी पहुँच के सुविधा के अनुसार हो। या निश्चित समय सीमा में शोध अध्ययन पूरा करना हो तो हम टाइम की लिमिटेशन कर सकते हैं या किसी विशेष कार्य प्रणाली का प्रयोग करना हो या समय सीमांकन के कारण अगर हमारे पास समय कम है तो हम सैंपल का आकार यानी प्रतिदर्श का आकार कम ले सकते हैं। या अगर हमें आ, कोई अध्ययन करना हो जिसमें हमें लगता है कि इस जनसंख्या विशेष पर करेंगे तो हमें अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे तो या जो परिणाम हम चाह रहे हैं या जो अच्छे सार्थक परिणाम हैं जिनका कोई अच्छा निष्कर्ष निकले वो परिणाम चाह रहे हैं तो किसी विशेष वर्ग पर ही शोध करना हो जैसे महिलाओं या किशोरियों पर हाँ स्पेसिफिक शोध कर सकते हैं। तो शिक्षार्थियों, आपने देखा कि इस लेक्चर में हमने जाना कि किस प्रकार हम परिकल्पना का निर्माण कर सकते हैं और किस प्रकार शोध समस्या के अंतर्निहित त्रुटियों के बारे में हमने बात करी कि किस प्रकार लिमिटेशन करके हम शोध जो परिणाम है उनको और सार्थक कर सकते हैं। धन्यवाद।